जय हिंद दोस्तों, आपके लिए जो टॉपिक लेके आया हूँ आज वो है oxidation with lead tetraacetate. Lead के साथ में टेट्रा एसीटेट, चार एसीटेट ग्रुप जुड़ा होगा। यह भी एक तरह का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, हाइग्रोस्कोपिक है, मतलब अगर खुला छोड़ दें तो ये पानी वानी वो ऑब्जर्व कर लेगा। टॉक्सिक नेचर का है, ठीक है। इसको बनाने के लिए क्या करते हैं, जो लाल रेड ऑक्साइड मिलता है ना अयस्क के रूप में, उसको एसिटिक एसिड के साथ में तथा एसिटिक ईथर के साथ में या एसिटिक ऑक्साइड के साथ में मिक्स करके लगभग सत्तर डिग्री तक गर्म करने पर ये जो है बनता है। इसको क्रिस्टलाइज करके आइसोलेट कर लिया जाता है, वाइट क्रिस्टल आपको मिलेगा। तो हमको इसके ऑक्सीडेशन रिएक्शंस को जानना है। देखो ऑक्सीडेशन रिएक्शन, पहले तो इसका स्ट्रक्चर देख लो। ये एसिटिक एसिड को, एसिटिक एसिटेट ग्रुप को हम एसी से दिखाते हैं, ठीक है, acetate C H three C O minus, ठीक है, ये C H three C O O P B हो जाएगा, एच की जगह पे क्या हो जाएगा, पी बी हो जाएगा। तो चार ग्रुप जो है जुड़े हुए हैं इस तरह से। अब यहाँ हम इसको ऑक्सीडेशन रिएक्शन क्यों कहते हैं, क्योंकि इससे जो रिएक्शन कराएंगे सबसे पहले तो इसका जो एसीटेट आयन है वह जो होगा वो सबस्ट्रेट से, किसी भी सबस्ट्रेट से यदि प्रोटॉन निकाल लेता है, प्रोटॉन को निकाल लेना, देखो C H three C O O minus, ये क्या करेगा, एच प्लस कहीं से भी निकालेगा और ये क्या बना देगा, C H three C O O H बना देगा, एसिटिक एसिड बना देगा, बाहर निकल जाएगा, ठीक है। बस यही रिएक्शन होता है। मतलब ये समझ लो हमारा सबस्ट्रेट है, इसमें से हम प्रोटॉन निकाल रहे हैं, मतलब इसका क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्लियर है, ठीक है। तो लेड टेट्राएसीटेट क्या करता है, ऑक्सीडेशन का काम जो है करता है। इतने सारे रिएक्शन है, reaction with alcohol, cyclization of saturated alcohol, reaction with carboxylic acid, aceti acetoxylation, dehydro dehydrogenation. तो सबको थोड़ा थोड़ा हम देख लेते हैं कि कैसा कैसा जो है रिएक्शन यहाँ पे होता है। तो पहला है रिएक्शन विथ अल्कोहल। अल्कोहल को ये सीधा सीधा आपको एल्डिहाइड या कीटोन में कन्वर्ट करता है। ये जो OH ग्रुप है उसको किस में कन्वर्ट कर देगा, सी एच ओ, मतलब C H two O H को किस में कन्वर्ट कर देगा, सी एच ओ कीटोन में, अल्कोहल, एल्डिहाइड में अगर यहाँ एच है तो एल्डिहाइड, अगर आर है तो कीटोन बन जाएगा, ठीक है। अगर एच के जगह पे हम आर ले लेते हैं, यहाँ भी एच के जगह में आर ले लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, कीटोन हो जाएगा। अभी तो ये क्या है, ये आपका एल्डिहाइड है, इसमें ये है ब्यूटेनॉल, तो ये क्या हो जाएगा, ब्यूटेनॉल। ए एल जोड़ते हैं, इसमें क्या जोड़ते हैं, ओ एल, अल्कोहल के लिए, ठीक है। तो नाम इस तरह से चेंज होता है, हो जाता है। अब अगली बात हो गई डाइऑल की। तो डाइऑल फॉर्मेशन हमने इससे पहले वाले रिएजेंट के साथ देखा था, फॉर्मेशन करता था डाइऑल का। अब ये क्या करता है, ये भी ऑक्सीडेटिव क्लीवेज करता है, मतलब तोड़ने से पहले ये क्या करेगा, इस एच को यहाँ से हटा देगा। कौन हटा देगा, L T A. L T A क्या है, लेड टेट्रा एसीटेट। इसका एसीटेट आयन प्रोटॉन हटा देगा, ये इधर बॉन्डिंग बनाएगा तो ये वाला बॉन्ड इधर टूट जाएगा। भाई इसको बॉन्डिंग बनाने के लिए वाला बॉन्ड टूटना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से अब यहाँ एच छुपा हुआ है, मैं इसको डैश डैश से दिखाया हूँ। तो डाइओल जब भी टूटता है तो क्या बनता है, या तो एल्डिहाइड बनेगा या तो कीटोन बनेगा, या एल्डिहाइड या कीटोन दोनों भी बन सकता है। उस सबस्ट्रेट पे डिपेंड करता है। अगर यहाँ पे आर अगर हम यहाँ पे रख दें, जैसे अगला वाला एग्जाम्पल पे मैंने रखा हुआ है, यहाँ पे, यहाँ पे आर वन are to रखा है, तो यहाँ पे आर वन और are to क्या हो रहा है, कीटोन के साथ बना रहा है, कीटोन बना रहा है। यहाँ एच है और यहाँ आर थ्री है। ये एच, ये जो ओ एच ग्रुप है वो तो सीधा सीधा आपका सी ओ ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। एल टी ए के साथ भी याद रख लो, जहन में बैठा लो। अब एग्जाम में पता चला आप नर्वसिया गए तो फिर दिक्कत हो जाएगा, इसलिए पहले से पढ़ लो, वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। अब आगे आ जाते हैं, सिस अल्कोहल का रिएक्शन ट्रांस डायोल की तुलना में फास्ट होता है। ये क्या स्टेटमेंट है भाई? देखो यहाँ पे मैंने जो दो एच ग्रुप लगाए हैं वो दोनों के दोनों क्या हैं, एक ही डायरेक्शन में है, या कह सकते हो सेम फेज में है, सेम फेज में है। इसका ऑक्सीडेशन फास्ट होगा, हंड्रेड थाउजेंड टाइम फास्टर होगा, किससे, ट्रांस वाले के साथ। देखो ये क्या है, ऊपर है और ये डैश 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 क्या है, नीचे है। अगर इसको हम प्लेन मान लें इस हेक्सेन को, तो इस हेक्सेन के ऊपर में क्या है, ओ एच है, और नीचे में क्या है, ओ एच है। तो इस तरह से जब ट्रांस स्थिति हो, प्रोडक्ट तो बनेगा, नहीं बनेगा वाली बात नहीं है, बनना है, लेकिन रिएक्शन क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। सिस वाले के साथ में ज़्यादा फास्ट रिएक्शन देता है, ठीक है।
इसका मैकेनिज्म कैसा होता होगा देख लेते हैं। देखो सिस वाले के साथ में कोई इशू नहीं होता, यहाँ इधर से एक एसिटिल ग्रुप जो निकलेगा, यहाँ से एक एसिटिल ग्रुप निकलेगा, इसको निकालो, इसको निकालो, बात बराबर है। ये एसिटिल ग्रुप क्या करेगा, इस प्रोटॉन पे अटैक करेगा भाई, ये इस पे अटैक करेगा प्रोटॉन पे। जो ऑक्सीजन का जो बॉन्ड बचेगा, ठीक है, वो किस पे अटैक करेगा, इस लेड पे अटैक करेगा। इस तरह से इंटरमीडिएट बन जाएगा। लेड का आपका ये ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन के साथ में जुड़ा हुआ लेड है, दो एसिटिल ग्रुप जो है निकल गया है <clears throat> acetate group, ठीक है। और यहाँ हमने दिखाया भी है टू माइनस ओ ए सी, यहाँ ट्वेंटी नहीं है, ये ऑक्सीजन है, इसको मैं ऐसे कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब ठीक है, तो बीस एसी दिख रहा है, हम बीस एसी नहीं खरीद सकते, एक एसी काफ़ी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये एक तरह से इंटरमीडिएट बन गया, जिसकी बॉन्ड का माइग्रेशन क्या होगा, ये वाला बॉन्ड है वो लेड में आ जाएगा, ये वाला बॉन्ड जो है ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड, और ये वाला जो बॉन्ड है वो क्या हो गया, इस ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड। मतलब टोटली हम ये अगर यह कह सकते हैं कि यहाँ का जो बॉन्ड है वो ब्रेक हुआ और हमको क्या मिल गया, दो फ्रेगमेंट मिल गया। दोनों फ्रेगमेंट यहाँ पे तो फिलहाल ये क्या है, एल्डिहाइड है। अगर यहाँ आपका जो हाइड्रोजन को जो छुपा हुआ हाइड्रोजन है उसके जगह में कोई और एक आर ग्रुप होता है ना, एच के जगह पे, तो कीटोन भी बन जाता। तो इस तरह से होता है। इसके अलावा कुछ अदर टाइप के अल्कोहलिक या फिर हाइड्रोक्सिल कंपाउंड है, जैसे बीटा एमिनो अल्कोहल है ना, वन टू डाई एमीन, एमीन का भी करता है, अल्कोहल का खाली करता है ऐसा नहीं है, एमीन को भी कन्वर्ट कर देता है साइनाइड वाइनाइड में, ठीक है, आगे मिल जाएगा। Alpha hydroxy carbonyl, alpha hydroxy मतलब अल्फा पोजीशन में क्या हो, हाइड्रोक्सी ग्रुप है, उसके कार्बोनिल, कार्बोनिल मतलब यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप के अल्फा पोजीशन में क्या हो, हाइड्रोक्सी है, तथा वन टू डाई कार्बोनिल, अब दो कार्बोनिल ग्रुप हो कहीं पे तो उसको भी क्या करता है, ऑक्सीडेटिव क्लीवेज का काम करता है, और सिमिलर प्रोडक्ट देता है, जैसे जैसे रिएक्टेंट है उसी के हिसाब से जो है प्रोडक्ट जो है देगा, ठीक है। यहाँ पे ये इस तरह से लाइन जो है सेपरेट दिख रहा होगा, बाकी मैं काटा हूँ। ये कार्बन की संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कार्बन वाला है। एल टी ए के साथ में एथिल, एथेनॉल के साथ में इसको रिएक्शन कराते हैं लेड टेट्राएसीटेट के साथ में, तो क्या होता है कि ये वाला जो बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाएगा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो गया, ये तो आपके पास जो बन गया है सी ओ ओ ई टी, वो इसके साथ में रिएक्ट कर जाता है, और ये वाला जो ओ एच ग्रुप है ये बदल जाता है आपका सी एच ओ ग्रुप में, एल्डिहाइड में, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे फाइनली हमको क्या मिला, एक और जो है एल्डिहाइड प्रोडक्ट के रूप में मिला, ठीक है। अब अगला और भी जो रिएक्शन हमने वहाँ दिखाया था साइक्लाइजेशन ऑफ सैचुरेटेड अल्कोहल, ये एक अल्कोहल है। इस अल्कोहल में खास बात क्या है कि इसका जब हम रिएक्शन कराते हैं तो इस तरह से साइक्लाइजेशन हो जाता है। तो साइक्लाइजेशन क्या, क्या, क्यों हुआ उसको मैं यहाँ बीच में लिख दिया हूँ, क्योंकि इसके पास हाइड्रोक्सिल ग्रुप के बाद ये क्या हो गया, alpha beta position, gamma position और ये डेल्टा पोजीशन। डेल्टा हाइड्रोजन यदि किसी सैचुरेटेड अल्कोहल में हो तब एल टी ए क्या कर देता है, साइक्लाइजेशन कर देता है। मतलब यहाँ का एच को निकाल के, यहाँ के एच को निकाल के, है ना, एल टी ए का दो ओ ए सी, दो ओ ए सी पी बी, दो ओ ए सी जो है यहाँ पे यूज हो जाता है और दो ए सी बचा रहता है, ठीक है। तो ये जैसे मैकेनिज्म में देख रहे थे ना कि ओ ए सी ग्रुप जो है वो प्रोटॉन के साथ में क्या करता है, जुड़ जाता है। मतलब यहाँ भी इस कंपाउंड का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। ये जो है यहाँ से यहाँ इस बॉन्ड की खाली होने की वजह से और इस बॉन्ड की खाली होने की वजह से ये आपस में ज्वाइन कर जाते हैं और क्या बनाता है, साइक्लिक प्रोडक्ट बनाता है, ठीक है। तो बहुत डिफिकल्ट तो बिल्कुल नहीं है। अगला है एसिटॉक्सिलेशन। अब एसिटॉक्सिलेशन क्या करता है, ये भी अल्फा पोजीशन में होने वाला रिएक्शन है, ठीक है। कहीं कार्बोनिल ग्रुप है यदि, अब उसके अल्फा पोजीशन में चाहे ये वाला हो चाहे ये वाला हो, ठीक है, दोनों ही पोजीशन में क्या हो सकता है, ओ ए सी का एडिशन हो सकता है। मतलब एल टी ए एक तरह का ऐसा रिएजेंट है जो ऑक्सीडाइज करके सी एच थ्री के साथ में यहाँ पे आपको ओ, ओ सी एच थ्री को जोड़ देता है, ठीक है, ओ सी एच थ्री को जोड़ देता है, ओ एसिटिक एसिड को जोड़ देता है, ओ ओ सी एच थ्री। यहाँ पे वही काम हुआ है, ठीक है। ये इसको कहते हैं एसिटॉक्सिलेशन। एसिटॉक्सिलेशन अल्फा पोजीशन में होता है। जैसे यहाँ पे ये कार्बोनिल ग्रुप है, कार्बोनिल ग्रुप के अल्फा पोजीशन मतलब ये हो गया अल्फा पोजीशन, ये भी अल्फा पोजीशन है, ये बीटा पोजीशन है, बीटा गामा, ठीक है। तो यहाँ पे इधर जोड़ो चाहे इधर जोड़ो, प्रोडक्ट तो वही दिखेगा, है ना, ये वाला। यहाँ पे ओ ए सी जो है जुड़ जाता है किसके साथ, एल टी ए के साथ में रिएक्शन कराने पर, ठीक है। और भी रिएक्शन हमने देखा है, हेडिंग तो डाला ही है तो देख लेते हैं उसको, आधा क्यों छोड़े।
डीहाइड्रोजिनेशन, हाइड्रोजन को बाहर निकालना, हाइड्रोजन को बाहर निकालना ये भी एक तरह से ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीडेशन है, हाइड्रोजन का बाहर निकलना क्या है, ऑक्सीडेशन है। तो इस तरह से यहाँ एन एच टू, यहाँ दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे सी एच टू, यहाँ भी दो हाइड्रोजन है। अगर ये दोनों हाइड्रोजन को यहाँ से या ये दोनों हाइड्रोजन को यहाँ से ये एल टी ए निकाल देता है तो उस कंडीशन में यहाँ पे C triple bond N cyanide group generate हो जाता है, सी एन ग्रुप, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक तरह से ऑक्सीडेशन रिएक्शन ही है, इसमें कोई शंका और दुविधा वाली बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पे भी हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो दे, जो देख रहे हैं हम, ठीक है, एल टी ए के साथ में रिएक्ट करेगा, ओ एच में से एच निकल जाएगा, यहाँ से भी एच निकल जाएगा, बॉन्डिंग बनाना चाहेगा, ये बॉन्ड इधर आ जाएगा, ये वाला बॉन्ड इधर चला जाएगा, तो बॉन्ड यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया। उसी तरह से यहाँ से भी अगर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ बनाना है तो ये बॉन्ड इधर माइग्रेट कर जाएगा और ये बॉन्ड इधर माइग्रेट कर जाएगा, बस इतना ही होगा, ठीक है। तो ये वाला बॉन्ड यहाँ चला गया और ये वाला बॉन्ड यहाँ चला गया, तो इस तरह से ये क्या हो गया, इसका डीहाइड्रोजिनेशन, हाइड्रोजन ही तो बाहर निकल रहा है, ठीक है। और डीहाइड्रोजिनेशन मतलब एक तरह का ऑक्सीडेशन हो गया, तो आप इसको भी नहीं छोड़ोगे, है ना, नर्वस नहीं होना है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि भाई एक एक बार लिख लिख के पढ़ के देख लो, याद हो जाएगा। कोई बहुत हार्ड हार्ड रिएक्शन नहीं है, छोटा छोटा रिएक्शन है और मतलब मिनी रिएक्शन है कह सकते हो, जैसे मिनी स्कूल होता है ना, मिनी बस होता है, इस टाइप का। रिएक्शंस तो काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, पर यहाँ पे क्या है, ये छोटा छोटा है। अब removal of C O two, decarboxylation, carbon dioxide का बाहर निकालना, आप इसको छोड़ भी सकते हो फिर भी से। अब यहाँ से ये एल, ये भी ऑक्सीडेशन होगा, क्यों? क्योंकि एल टी ए का काम है यहाँ से एच को लेना लेना, लेकिन ये इसको देता भी है यहाँ पे, इसलिए हम इसको क्या कर सकते हैं, इस रिएक्शन को छोड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई खास परिवर्तन इस कंपाउंड में ऑक्सीडेशन का प्रोसेस नहीं हो पा रहा है, केवल कार्बन डाइऑक्साइड जो है यहाँ से निकल रहा है, डीकार्बोक्सिलेशन का काम कर रहा है। इसमें कार्बन की संख्या कितनी थी, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः है ही, छः ही है। ये वाला जो हाइड्रोजन बचा था वो यहीं पे अटैच है, ये वाला बॉन्ड को मेंटेन कर रहा है, जो कार्बन के साथ जो जुड़ा हुआ था उसको ये क्या कर रहा है, मेंटेन कर रहा है। तो यहाँ क्लियर नहीं होता है कि यहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा है कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो चाहो तो आप इसको क्या कर सकते हो, छोड़ सकते हो, ठीक है जी। इस टॉपिक को भी मत डालना। और जब आपको ऑक्सीडेशन पूछा है तो जहाँ क्लियर क्लियर दिख रहा है कि ऑक्सीडेशन हो रहा है, वैसे वैसे जगह को वैसे वैसे रिएक्शंस को डालो, है ना। रिएक्शंस तो एल टी ए के बहुत सारे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम सारा रिएक्शंस को यहाँ पे एक्सप्लेन करें, ठीक है। जहाँ जहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा था वहाँ वहाँ मैंने आपको बता दिया। और देखो मैं वर्ड में जो है बहुत कम लिखा हूँ, कहाँ पे क्या हो रहा है, हाइड्रोजन निकल रहा है, ये सब चीज़ को जो है आप लिख लेना यार, है ना, थोड़ा सा लिख लिया। और, और ज़्यादा क्या बताऊँ, है ना। तो चैनल में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो रहेगा ही रहेगा आप लोग का। और पसंद आया होगा वीडियो तो थोड़ा लाइक वाइक कर दिया करो, थोड़ा सा मोटिवेशन, थोड़ा ऐसा इंस्पिरेशन हमको मिलता रहे, है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद।